अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम है आपका ikmaniofficial चैनल में। web3go airdrop का एपिसोड वन जो है एंड हो चुका है और अब जो है अब यहाँ पे आप चिप्स को जो है मिंट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे चिप पीसेस को भी मिंट कर सकते हैं और आप जो है यहाँ पे चिप को बर्न भी कर सकते हैं। अगर आपके पास एक से ज़्यादा चिप है तो तब आप यहाँ पे उनको बर्न करें। अगर आपके पास सिर्फ एक चिप है उसको बर्न करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले मेरे पास पीसेस है, इनको मैं मिंट करना चाहूँगा। देख सकते हैं मेरे पास नौ पीसेस है। इनको मिंट करने के लिए आपने यहाँ पे मिंट पे क्लिक कर लेना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने अपना वॉलेट जो है उसको कनेक्ट करना है एयर ड्रॉप पेज के साथ और यहाँ पे जो है आपके पास ट्रांजैक्शन आएगी, इसको कंफर्म करेंगे तो ये आपके पास यहाँ पे जो है चिप पीसेस मिंट हो जाएंगे। तो ये देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे ट्रांजैक्शन आ चुकी है, इसको मैं यहाँ से कंफर्म कर लेता हूँ। तो ये देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है चिप पीसेस जो है मेरे पास मिंट हो जाएंगे। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे चिप पीसेस मेरे पास मिंट हो चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब आप इनको कंबाइन करेंगे। जब आप सौ चिप पीसेस को कंबाइन कर लेंगे आपको जो है यहाँ पे एक चिप मिल जाएगा। इस चिप को जो है आप यहाँ पे अगर आपके पास एक से ज़्यादा चिप है तो आप यहाँ पे इनको बर्न करेंगे, ठीक है। तो अगर आपके पास सिर्फ एक चिप है तो इसको आपने सिर्फ मिंट कर लेना है, ठीक है। तो देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे सिर्फ एक चिप है तो इसको मैं यहाँ से मिंट कर लेता हूँ। चिप पीसेस को आपने यहाँ पे कंबाइन करना है। चिप को अगर एक से ज़्यादा चिप है तब जाके आपने इसको यहाँ पे बर्न करना है। अगर एक ही चिप है आपने इसको सिर्फ मिंट कर लेना है। अगर आपके पास एक ही चिप है तो आपने सिर्फ इसको मिंट करना है, ठीक है। तो ये वाला चिप है, इसको मैं सिर्फ मिंट करना चाहूँगा। यहाँ से जो है मिंट पे क्लिक कर लूँगा। उसके बाद मेरे पास यहाँ पे ट्रांजैक्शन आएगी। ट्रांजैक्शन आपकी O P B N B पे फीस लगेगी, ठीक है। तो ये देख सकते हैं ट्रांजैक्शन आ चुकी है। तो मैं यहाँ पे जो है इस एक चिप को मिंट कर लूँगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ट्रांजैक्शन बिल्कुल ना के बराबर है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन सेंट्स है। कंफर्म करें। कंफर्म करने के बाद जो है ये चिप मेरे पास यहाँ पे जो है मिंट हो जाएगा और इस चिप का आपको फ्यूचर में फ़ायदा होगा, ठीक है। ये वाला चिप जो है इसको आपने मिंट कर लेना। देख सकते हैं ये मेरे पास मिंट हो चुका है और यहाँ पे मेरे पास जो है अभी शो नहीं करा रहा। यहाँ पे मिंटेड चिप में वन चिप यहाँ पे शो करा रहा है, ठीक है। तो ये मेरे पास यहाँ पे मिंट हो चुका है, ठीक है। इसको आपने मिंट कर लेना है, इसका आपको फ्यूचर में फ़ायदा होगा। और इसके अलावा अगर आपको यहाँ पे चिप पीसेस और मिल गए और यहाँ पे जो है उनको आपने कंबाइन कर लिया, एक और चिप आपको मिल गया तो उसको आपने मिंट कर लेना है और उसको यहाँ पे आके आपने उसको बर्न करना है। अब इस एक चिप को आपने यहाँ पे बर्न नहीं करना। वैसे ये एक चिप जो है यहाँ पे तीन हज़ार वेफर्स के बराबर है। आपने जो है इसको बर्न नहीं करना। अगर आपने इसको बर्न किया तो आपको इसका फ़ायदा नहीं होने वाला, ठीक है। आपने एक चिप लाजमी रखना है अपने पास, यहाँ पे एक चिप जो है उसको लाजमी रखना है। इसके अलावा यहाँ पे अगर एक से ज़्यादा चिप्स है आपके पास उनको आपने यहाँ पे बर्न करना है, ठीक है। अब एक से ज़्यादा चिप्स आपके पास जितने भी इस प्रोजेक्ट में बनते हैं, मज़ीद एयर ड्रॉप में बनते हैं, उनको आपने साथ ही साथ बर्न करते जाना है। आपको यहाँ पे वेफर्स मिलेंगे, ठीक है। ये इनके पॉइंट्स है।
जो कि फ्यूचर में आपके काम आने वाले बोनसेस, जो इनके फ्यूचर में आने वाले एयर ड्रॉप बोनसेस या जो भी बोनसेस होंगे वो आपको जो है इन वेफर से मिलेंगे। और इसके अलावा चिप से भी आपको जो है यहाँ पे ये बोनसेस वगैरह मिल सकते हैं। अब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि मैं खुद से बोल रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं आप खुद भी इसको पढ़ सकते हैं। If you have more than one chip you can burn your extra chips to get wafer, burn one chip to get three thousand wafers. तो अगर आपके पास एक से ज़्यादा चिप है तब आपने इसको जो है बर्न करना है। यहाँ पे इन्होंने यही बताया, अगर एक से ज़्यादा चिप नहीं है तो आपने एक चिप को बर्न नहीं करना, उसको अपने पास रखना है। और यहाँ पे एक और क्वेश्चन मैं आपको दिखा दूँ, इन्होंने किया है, ये देख सकते हैं, what can I do with the chip and chip pieces. ये तो क्वेश्चन, इसका आंसर मैंने पहले आपको दिया है कि इसके साथ आपने क्या करना है। इसके साथ बस कुछ नहीं करना, ये जो है आपने मिंट कर लेना है, ठीक है। मिंट करने के बाद जो है ये एक्स डेटा के लिए यूज़ होंगे। बाकी यहाँ पे जो बोनसेस आएंगे, जो रिवार्ड वगैरह आएंगे, ये आपका एक soul bound N F T, soul bound entry pass है, ठीक है। तो ये चिप को आपने कुछ भी नहीं करना, जो एक चिप आपको मिला है इसको आपने मिंट कर लेना है। मिंट करने के बाद जो है इसको आपने अपने पास आपके वॉलेट में जो है ये पड़ा रहेगा, ठीक है। ये देख सकते हैं, how can I claim my rewards if I win, मैं अपना रिवार्ड कैसे क्लेम कर सकता हूँ अगर मैं विन किया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, if you win a chip, अगर आपने एक चिप जीत दिया तो you can mint it on the airdrop page during March 28 April 29। तो आप सिर्फ इसको यहाँ पे इन्होंने कहा है कि मिंट कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपके सामने जो है एक चिप मिंट कर दिया, मेरे पास जो है मिंटेड चिप में एक चिप पड़ा है, तो यहाँ पे जो है इस चिप को आपने मिंट कर लेना है। बस ये अगर आपने विन किया है ना एक चिप, तो उसको आपने सिर्फ मिंट कर लेना है, ठीक है। मिंट करने के बाद जो है वो आपके वॉलेट में पड़े रहेगा और आप इसको 28 मार्च से लेकर अप्रैल 29 तक मिंट कर सकते हैं। बाकी आपके पास यहाँ पे 100 चिप पीसेस है, उनको आप कंबाइन करके एक चिप यहाँ से ले सकते हैं और एक चिप को अगर आप बर्न करेंगे तो आपको यहाँ पे 3000 वेफर्स मिलेंगे। अब वेफर्स के बारे में इन्होंने क्या कहा है, यहाँ पे आप इसको भी पढ़ सकते हैं, सेम इसका भी वही यूज़ केस है। यहाँ पे अगर आप इसको चेक करें, मैं आपको चेक करा देता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चन मौजूद है, what are wafers and how do I use them, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर है, wafers are points use in web three X data platform, you can obtain wafers by burning chips and they can be use for various bonuses and features within X data, ठीक है। तो एक्स डेटा जो है प्लेटफॉर्म में इनका कोई डेटा सिस्टम है जिसके बारे में ये लोग बात कर रहे हैं और इसका आपको फीचर्स जो है कुछ मज़ीद फीचर्स इसके मिलने वाले हैं। वेरियस बोनसेस यहाँ पे इन्होंने बताया कि इसके बोनसेस भी आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। ये वेफर्स जो है अगर आपके पास एक्स्ट्रा चिप है तो ही आपने उसको बर्न करना है, अगर आपके पास एक चिप है उसको बर्न करने का फ़ायदा नहीं। अब ये इसको बर्न करने का क्यों नहीं कह रहे, हो सकता है ये एक चिप पे आपको कोई रिवार्ड वगैरह दे दे आपके वॉलेट में जो अभी आपने मिंट किया है, हो सकता है इस पर कोई टोकन वगैरह ये लोग आपको सबमिट कर दे, तो ये ये हो सकता है फ्यूचर एयर ड्रॉप के लिए आप एलिजिबल हो अगर आपके पास एक चिप हो तो उसको आपने बर्न नहीं करना। अगर एक से ज़्यादा चिप आपके पास है तो उनको आपने बर्न कर लेना है उनसे आपने वेफर्स पॉइंट लेने हैं, ठीक है। तकरीबन सेम सेम केस है, यहाँ पे एक चिप का उतना ही वैल्यू है जितने के तीन हज़ार वेफर्स का है, ठीक है। तो तीन हज़ार वेफर्स हुए या फिर एक चिप हुआ, एक ही वैल्यू है इनकी, लेकिन एक चिप का होना लाजमी है। एक चिप से ज़्यादा चिप है आपके पास तो उनको आपने बर्न कर लेना है। इसका लिंक मैं आपको दे दूंगा इस एयर ड्रॉप का। यहाँ पे जो है आपने इनको मिंट कर लेना है। मिंट करने के बाद यहाँ पे इस एक चिप को आपने बर्न नहीं करना, बस मिंटेड में रहने दे। देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे पड़ा हुआ है मिंटेड में, इसको आपने अपने पास यहाँ पे जो है मिंटेड में रख लेना है। इसके अलावा यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, आप चिप पीसेस को बाय भी कर सकते हैं और सेल भी कर सकते हैं। अगर आपको चिप पीसेस की ज़रूरत है तो आप उनको बाय भी कर सकते हैं और सेल भी कर सकते हैं। इनका ये कलेक्शन यहाँ पे मौजूद है, आप इसको यहाँ पे लिस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। एलिमेंट मार्केट प्लेस पे आपको ये मिल जाएगा, इसका लिंक मैं आपको दे दूंगा। यहाँ से जो है आप इसको बाय भी कर सकते हैं और यहाँ पे जो है आप इसको सेल भी कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही था। जैसे इस पे कोई और अपडेट आ जाए वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।